नमस्ते, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। मेरा नाम हर्षिका है। हमारी आज की जो वीडियो है वो टैरो टीचिंग के ऊपर है कि कौन से कार्ड आपके रियूनियन के बारे में बताते हैं। सो, हमारे हमारे पास तीन कार्ड्स हैं। पहला जो कार्ड है वो है एट ऑफ़ कप्स का है, दूसरा जो कार्ड है वो है सिक्स ऑफ़ कप्स का, तीसरा जो कार्ड है द टावर. सो ये तीनों कार्ड आपके रीयूनियन के बारे में क्या बताते हैं और क्या इन्फॉर्मेशन देते हैं कि उस बारे में हम बात करेंगे। सो, अगर आप किसी की रीडिंग बनाते हैं या फिर आप अपनी खुद की रीडिंग ले रहे हैं और आपका क्वेश्चन ये है कि मेरा रियूनियन कब होगा, कैसा होगा या क्या सिचुएशंस में होगा। सो, अगर आपके पास जो पहला कार्ड है वो एट ऑफ़ कप्स का आता है, सो एट ऑफ़ कप्स एक रियूनियन का कार्ड है कि आपके जो पास लवर हैं या फिर जिस भी पर्सन के साथ एक सेपरेशन फेस पर आप चल रहे हैं वो आपके पास वापस आएंगे। और जब ये आपके पास वापस आएंगे तो ये पर्सन अपनी लाइफ में बहुत कुछ पीछे छोड़कर वापस आएंगे। यानी कि ये जो पर्सन है इन्होंने एक किसी कार्मिक बैगेज को पीछे छोड़ा है। ये एक ऐसा रियूनियन है जो मतलब एक ऐसा होगा जो बहुत ही ज़्यादा लंबे टाइम से प्लान किया गया होगा कि ये पर्सन आपके लिए बहुत लंबे टाइम से प्लान कर रहे हैं, कई महीनों से या कई सालों से प्लान कर रहे हैं कि इन्हें आपके पास वापस आना है और आपसे शादी करनी है। और जब ये आपके पास वापस आएंगे तो इनको आपके पास वापस आने के लिए बहुत सी चीज़ें, एक लाइफ पूरी छोड़नी पड़ेगी। हो सकता है कि इन्हें अपनी स्टेट छोड़नी पड़े, अपनी कंट्री छोड़नी पड़े, अपनी फैमिली को छोड़ना पड़े आपके साथ रीयूनाइट करने के लिए। सो, एक ऐसा रीयूनियन होगा जो इस पर्सन के लिए यानी कि आपके लवर के लिए काफ़ी ज़्यादा प्लेन पेनफुल होगा और वो काफ़ी लंबे टाइम तक इसे मेंटली प्लान करेंगे और बहुत बोल्ड डिसीजन लेंगे और तब ये आपके पास वापस आएंगे। और ये जो एक रीयूनियन होगा वो इस रीयूनियन में चांसेस हैं, you know seventy percent chances है कि इस रीयूनियन में एक थर्ड पार्टी सिचुएशन इन्वॉल्व होगी कि आपके पर्सन किसी कार्मिक रिलेशनशिप को छोड़कर आ रहे हैं, नहीं तो फैमिली इन्वॉल्व होगी कि फैमिली अगेंस्ट हैं, या फिर कुछ ऐसी चीज़ जो आपके पर्सन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसे छोड़कर वो आपको चुन के आपके पास वापस आ रहे हैं। सो, ये पहला कार्ड है रीयूनियन यानी एट ऑफ कप्स का। अब जो दूसरा कार्ड है सिक्स ऑफ कप्स, तो ये भी एक बहुत ही पावरफुल कार्ड है। अगर आपका क्वेश्चन ये है कि आपका रियूनियन कब होगा या जिसके लिए भी आप पूछ रहे हैं कि कब री रिकॉन्सिलेशन होगा, सो ये अगर सिक्स ऑफ कप्स आता है तो ये जो पर्सन है ये आपके बहुत अच्छे दोस्त हैं, या फिर आप दोनों के बीच में जो कनेक्शन है ना वो फ्रेंडशिप वाला कनेक्शन है। ये जो पर्सन है ये आपके चाइल्डहुड लवर्स हैं, यानी कि हो सकता है कि सेम स्कूल में, सेम कॉलेज में या फिर सेम वर्क प्लेस पे आप लोग होंगे और ये पर्सन बहुत लंबे टाइम से आपको अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करना चाहते हैं लेकिन नहीं एक्सप्रेस कर पाए। सो ये जो रीयूनियन होगा ना, ये ये जो पर्सन जब आपके पास वापस आएंगे तो आपके लिए कोई गिफ्ट लेकर आएंगे या कोई फ्लावर्स लेकर आएंगे और एक प्रपोज़ल लेकर आएंगे शादी का।
यानी कि ये मतलब कि आपके लिए प्रपोज़ल लेकर आएंगे कि विल यू मैरी मी, और अपनी गलतियों के लिए माफ़ी मांगेंगे। ये एक ऐसा रीयूनियन होगा जो बेसिकली फ्रेंड्स के बीच में ज़्यादा होगा, मतलब कि सिक्स ऑफ कप्स फ्रेंडशिप को ज़्यादा दिखाता है as compare to romantic relationship. ये पर्सन फ्रेंड वाले लेवल पे आएंगे, यानी कि एज अ फ्रेंड आपके पास वापस आ सकते हैं, या फिर एक फ्रेंडशिप को रीस्टार्ट करने के लिए आपके पास वापस आ सकते हैं, या फिर आप दोनों बहुत अच्छे दोस्त हो सकते हैं। सो ये ये जो रीयूनियन होता है ना, वो रीयूनियन विद अ फ्रेंड, यानी कि आपके जो दोस्त हैं उनके साथ आपका रीयूनियन है, या फिर रीयूनियन आपका कोई चाइल्डहुड या लवर है, जो एक ऐसा पर्सन जिसे आप बहुत पहले से जानते हैं, उनके साथ आपका रीयूनियन है। सो, यहाँ पे कप्स के जब कार्ड्स आते हैं तो रीयूनियन का जब हम टाइम बताते हैं तो अगर सिक्स ऑफ कप्स है तो मंथ में टाइम आता है, यानी कि तीन महीने हो सकते हैं, छः महीने हो सकते हैं। ऐसे ही अगर एट ऑफ कप्स का टाइम आए तो चार महीने हो सकते हैं या फिर आठ महीने हो सकते हैं। यानी कि अगर ये कार्ड आया तो आपका जो रीयूनियन है वो चार से आठ महीने के बीच में होगा, और अगर ये वाला कार्ड आए तो आपका जो रीयूनियन है वो तीन से छः मंथ के बीच में हो जाएगा। अब जो थर्ड कार्ड है वो है टावर कार्ड। सो जो टावर कार्ड वाला जो टाइम आता है तो टावर कार्ड का एक स्पेसिफिक टाइम आता है। अगर आपका क्वेश्चन ये है कि कब उनका कॉल या मैसेज आएगा या कब उनका रीयूनियन आएगा, और आपके हाथ में सीधा टावर कार्ड आ जाता है, तो टावर कार्ड का जो टाइमिंग होता है वो ट्वेंटी मार्च से ट्वेंटी अप्रैल के बीच में होता है। यानी कि मार्च ट्वेंटी से अप्रैल ट्वेंटी के बीच के जो दिन होते हैं ना, वो कार्ड होता है वो टावर कार्ड के। यानी कि इस पर्सन का मैसेज जब भी आएगा वो इस टाइम पीरियड के बीच में आएगा, ट्वेंटी मार्च से बीस अप्रैल के बीच में आएगा। पहला टाइम ये होगा। दूसरा टाइम ये होगा कि थर्टी डेज, क्योंकि ये मेजर आर्काना है तो तीस दिन के बाद आएगा। और जब ये रीयूनियन होगा तो ये पर्सन ऐसे नहीं होंगे कि बहुत टाइम से सोच रहे हैं, प्लान कर रहे हैं आपके पास वापस जाना, नहीं। इस पर्सन की लाइफ में सडन ड्रास्टिक चेंज आया होगा, यानी कि ये इमोशनली एकदम टूटे हुए होंगे, घबराए हुए होंगे, परेशान होंगे, और ये इमीडिएटली मतलब इन्होंने खुद ने कभी प्लान नहीं किया होगा ये, और इनके अंदर के इमोशंस इतने ज़्यादा भर चुके होंगे कि कि क्या करना है। तो इमोशनली वो अंदर से इतना ज़्यादा भर गए भर गए होंगे कि उनका वो इमोशनल आउटबर्स्ट हो रहा है कि अब इमोशनल कंट्रोल नहीं किया जा रहा है और सडनली सारे इमोशंस बाहर की तरफ आ रहे हैं। तो जब सारे इमोशन ऐसे सडन बाहर की तरफ आ रहे हैं और वो जब इनका अपने ऊपर से इमोशनल कंट्रोल ख़त्म होगा, तब आपका इस पर्सन के साथ रीयूनियन होगा, जो बिल्कुल भी प्लान्ड नहीं होगा, ना आपके लिए प्लान होगा ना इस पर्सन के लिए प्लान होगा। तो एकदम सरप्राइजली इसका इनका फ़ोन आएगा या मैसेज आएगा, और इस टाइम पे ये पर्सन बहुत ज़्यादा रो रहे होंगे, घबराए हुए होंगे, डायरेक्शन लेस हो रहे होंगे, इनकी लाइफ में एक ड्रास्टिक चेंज चल रहा होगा, क्योंकि टावर कार्ड वाला ड्रास्टिक चेंज होता है। You know इनके इनका कोई डिवोर्स चल रहा होगा या किसी की किसी फैमिली मेम्बर की डेथ हो गई होगी, या फिर ये आ, मतलब फाइनेंशियली बर्बाद हो रहे होंगे, तब इनका मैसेज या कॉल आएगा, तब इन्हें अपनी गलती का एहसास होगा, इन्हें बहुत बड़ा कार्मिक लेसन मिलेगा और इमीडिएटली इन्हें एहसास होगा, तब ये आपके पास वापस आएंगे।
सो ये है टावर कार्ड वाला रीयूनियन। सो ये थी हमारी आज की आ, मतलब टीचिंग वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और आप सीखना चाहते हैं, मतलब टैरो रीडिंग का कंप्लीट कोर्स सीखना चाहते हैं, तो अभी आप उनकी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। So thank you so much for watching.